कमपनी में ऑक्सिजन का सिलेंडर फटने से हुआ बड़ा हास्सा दो की मोत तीन घायल मामला दिल्ली से सटे फरिदवाद का है जहां ऑक्सिजन सिलेंडर की कमपनी में सिलेंडर फटने से मोके पर दो मजदूरों की मोत हो गई और तीन मजदूर गंबी रुप से घायल हो गई जिने पहिदवाद के निजी अस्पताल में इलाज के लिए भरती करवाया गया है हादसा होते ही इलाके में हडकम बच गया घटना के बाद पिलिस के आला दिकारी और दमकल भिवाग के साथ मोके पर पहुँचे और सभी घायलों को इलाज के लिए पास के निजी अस्पताल में भरती करवाया गया और मिर्त मजदूरों के सबों को सिविल अस्पताल में रखवा कर मामले की जांच में जुट गई वो दूसरे सिलिंडर्स पे एक दूसरे को पर गिर गए और एक दो आदमी उसके निच्चे दब गए तो टोटल दो के जुएल्टी जो पता लग रहा हुई है और दो तिन आदमी इंजर्ड हुए है तोटल कितने आदमी किस अज़ने अब टोटल दो नहीं पताल की अंदर कितमे थे तो जो यहां बागे पता लगए तो पांच का इपता लग रहा है कि 5 आदमी जिसमें दो की जैस हो गी है और तीन आदमियों को जो है चोटी मोटी इंजरी जाए तीन लोग भाय ले उनने क दिखाई देरा ये नजारा फरिदबाद के सेक्टर 25 की आरगन एयर गैसिस प्राइवेल लिमिटेड कमपनी का है जहां देरात ऑक्सिजन सिलेंडर व्लाष्ट होने से पांच मजदूर उसकी चपेट में आ गई जिसमें दो मजदूर की मौके पर ही मौत हो गई और तीन मजदूर गंबी रूफ से घायल हो गई सिलेंडर फटने की आवास सुनते ही आसपास के लोग एकत्रित होकर कमपनी में पहुच गए और बचाव कारे शुरू कर दिया कितने आदमी काम कर रहे थे प्लांट में वहीं सिविल असपतार के डॉक्टर के मताविक पुलिस कर्मी दो गईलो को लेकर यहां आए थे जिन्होंने बताए कि कमपनी में ब्लाष्ट हुआ है पुलिस द्वारे यहां लाए गई दोनों यूवक मिर्तवस्ता में यहां लाए गई थे बेसिकली यहां पे पुलिस कॉंस्टेवल लेकर आया है सेक्टर 24 से तो इन्होंने यह दो ब्रॉडडड आया है जो केस था जैसे इनकी इन्फॉर्मेशन के इसाब से कि कोई सिलिंडर बर्स्त हुआ था इसके बाद दो जो आया थे तो और लेड़ी ब्रॉडडड कंडिश है उसका मुझने मॉर्चरी सिफ्ट करवा जिया बाकि आगे का प्रोसीदर करें